अगर हम सरगुजा की बात करते हैं तो सरगुजा मूल रूप से झारखंड में बहुत पहले से खेती होते आ रही है। तो सरगुजा की उन्नत खेती की बात करते हैं तो सबसे पहले आता है खेत की तैयारी करना। तो किसान भाई खेत की तैयारी किस तरीके से करें?
हमारे यहाँ झारखंड में ये सही बात है कि सरगुजा की खेती जो है काफ़ी पहले से किसानों के द्वारा की जाती है, लेकिन उचित साइंटिफिक ढंग से नहीं करने के कारण उनके उत्पादन में काफ़ी कमी आ जाती है और काफ़ी कम उत्पादन होने के कारण जो है उनको काफ़ी क्षति उठाना पड़ता है। तो जो तरीका इसका वैज्ञानिक तरीका जो है उसमें जैसे खेत प्रबंधन है तो खेत की तैयारी करने के लिए सर्वप्रथम जो है किसान भाइयों को मैं यही कहूँगा कि वो सर्वप्रथम जो है अपने खेतों में दो से तीन बार जो है पाट, मिट्टी पलटने वाले हल से खेत की जुटाई कर दें। उसके बाद जो है पाटा पाटा लगा दें। पाटा लगाने से क्या होगा, जो मिट्टी जो ढेले हैं वो टूट कर छोटे छोटे हो जाएँगे और भुरभुरी मिट्टी हो जाएगी। तो भुरभुरी मिट्टी जब हो जाएगी उस ढंग की का जो है खेत की तैयारी करना है। और इसके साथ साथ जो है जो सड़ा हुआ गोबर खाद है, तो जिन किसान भाइयों के पास अगर उपलब्ध है सड़ा हुआ गोबर खाद, तो वो पाँच टन प्रति हेक्टेयर के दर से अपने खेतों में तैयारी करने के पूर्व जो है इसको डाल कर करके फिर जुताई कर करके खेत की तैयारी कर। इसके खेत की तैयारी के बाद सर्वप्रथम क्या है ना कि किसानों को जो है उन्नत बीज का भी उसके पहले प्रबंधन कर लेना चाहिए। जैसे उन्नत बीज में जो है हमारे बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की दो तीन वैरायटी है, Birsa Niger one, Birsa Niger two, Birsa Niger three, Puja, इस तरह दो चार प्रजातियाँ हैं जो काफ़ी अच्छा उपज देता है। और ये जो है पंचानवे से 105 दिनों में वो पककर तैयार हो जाता है और इसकी जो है काफ़ी अच्छी उपज क्षमता है। तो इन प्रजातियों का अगर उपयोग करता है और उसके साथ साथ इसकी दूरी, हमारे किसान भाई यहाँ के क्या करते हैं कि वो सीधा जो है अपने खेतों में सीड ला कर करके बिखेर देते हैं, तो वैसी स्थिति में जो है उनका उपज में काफ़ी कमी आ जाता है। तो इसके लिए किसान भाई को क्या करना है कि लाइन से वो इसकी बुआई करें। लाइन से बुआई करने का भी जो है एक पंक्ति से दूसरे पंक्ति की जो दूरी होती है वो 30 सेंटीमीटर की दूरी होती है और पौधे से पौधे की दूरी जो होती है वो आपका 10 सेंटीमीटर होता है। लेकिन अगर इसको लेट से बुआई कर रहे हैं हमारे किसान भाई तो पंक्ति से पंक्ति की दूरी तो 30 सेंटीमीटर रहेगी, लेकिन पौधे से पौधे की दूरी जो है वो आपको 10 सेंटीमीटर हो जाएगा। और समय पे अगर आप इसका बुआई कर रहे हैं तो पौधे से पौधे की दूरी जो है 15 सेंटीमीटर हो जाता है। और इसका लगाने का जो उचित समय है वो 15 अगस्त से 15 सितंबर है। ये मतलब उचित समय है। इस बीच अगर आप लगा देते हैं और जो बताई गई दूरी पे अगर लगाते हैं तो आपका अच्छा उत्पादन होता है।
अगर जो किसान भाई इस समय नहीं लगा पाते हैं तो वो लास्ट सितंबर तक भी जो है इसकी बुआई कर सकते हैं। लेकिन अगर समय से बुआई आप करते हैं तो प्रति हेक्टेयर जो है पाँच से छः किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है।